जय हिंद दोस्तों, देखिए आज़ादी के बाद पहली किसी महिला को फांसी लगने जा रही है। फांसी देने की क्या प्रक्रिया होती है, या राष्ट्रपति के पास किस तरह से क्षमादान किया जाता है, राष्ट्रपति किसके सलाह के आधार पर क्षमादान करते हैं और कितने प्रकार के क्षमादान होते हैं, आइए इनको समझते हैं। अभी जो हाल ही में वह घटना घटी है shabnam का, वह उत्तर प्रदेश के अमरोहा जिले का एक मामला है। 15 अप्रैल 2008 को एक बहुत ही संपन्न घर की लड़की थी जिसका नाम था shabnam. वह इकलौती लड़की थी। उसके पिताजी एक पेशे से शिक्षक थे। उन्होंने बहुत ही नाजों से, जिस तरह से हर माँ बाप अपनी बेटी को पालते हैं वैसे ही पाला था। उन्होंने अपनी बेटी को पढ़ा लिखा के एमए कराया था, लेकिन उस shabnam को अपने गांव के एक लड़के से प्रेम हो गया जो आठवीं फेल था, जिससे मिलने जुलने से shabnam के घर वाले ऐतराज जताते थे। लेकिन एक बार क्या हुआ, ये shabnam जो थी अपने घर वालों को, परिवार के सदस्यों को नींद की गोली देकर अपने मित्र से मिलने चली गई जिससे वह प्रेम करती थी। उसका नाम सलीम था, आठवीं फेल था। उसने इसे आइडिया दिया, देखो तुम्हारे परिवार वाले बीच में रोड़ा बन रहे हैं, एक काम करो अपने परिवार वालों को मार डालो। shabnam उसकी बात सुन ली। सलीम ने कहा हम चले जाते हैं, एक काम करना, मार देना और खुद शोर मचाना कि कोई मार के चला गया। shabnam आके देखी कि उन लोगों को नींद की गोली दी थी, वे सारे लोग अभी सो रहे हैं। इसने अपने परिवार में सात लोगों को कुल्हाड़ी से मार मार कर हत्या कर दिया। इसने अपने माँ बाप, दो भाई, एक भतीजा, अपने भाभी, मौसी की लड़की समेत सात लोगों को निर्मम हत्या कर दिया। अपने प्रेम के चक्कर में बारे ऐसे प्रेम, लात न मारो ऐसे प्रेम को। उसके बाद उस लड़की की होशियारी देखिए, अपने आप को बहुत होशियार समझती थी। उसके बाद उसने क्या किया, हल्ला करने लगी कि मेरे घर में मर्डर हो गया, हत्या हो गया। पुलिस जांच करने लगी। पुलिस को पहले लगा कि कोई बहुत बड़ा हत्यारा होगा जो मर्डर करके चला गया, क्योंकि कोई एक महिला इतनी निर्मम हत्या नहीं कर सकती। लेकिन जब बाद में जांच हुआ shabnam का, तो shabnam प्रेग्नेंट निकली। तब shabnam की शादी नहीं हुई थी और प्रेग्नेंट निकली तो सीधा बात निकलता है। तो बाद में shabnam ने खुद ही कबूल कर लिया कि वह अपने बॉयफ्रेंड के बहकावे में आके वह ऐसा किया। shabnam का एक बेटा भी है जिसका नाम ताज है। इतने जघन्य अपराध होने के बाद district court, high court, supreme court ने सभी ने shabnam को फांसी की सज़ा सुनाया। shabnam का वकील राष्ट्रपति के पास मर्सी अपील यानी अनुच्छेद बहत्तर का प्रयोग करते हुए दया याचिका के लिए गए थे, लेकिन राष्ट्रपति ने भी उसकी दया याचिका को भी खारिज कर दिया। shabnam का बेटा भी अपील करता है कि मेरी माँ को फांसी ना दिया जाए क्योंकि मेरे ऊपर से एक माँ की साया उठ जाएगी। लेकिन समाज में ऐसे लोगों को फांसी ना दिया जाए तो समाज में एक गंदा संदेश जाएगा।
आइए हम लोग जानते हैं मर्सी अपील कैसे किया जाता है।
राष्ट्रपति का क्षमादान। सबसे पहले हम बात करेंगे article 72 की, जिसमें राष्ट्रपति अगर किसी व्यक्ति को कोई सज़ा है तो इसमें जो है उसको माफ़ कर सकता है, लेकिन जो है गृह मंत्रालय की जो है सलाह के बाद जो है राष्ट्रपति उस व्यक्ति की जो सज़ा है उसे माफ़ कर सकता है। आइए हम बात करते हैं जो राष्ट्रपति के जो है कितने प्रकार के क्षमादान होते हैं। तो मैं आपको बता दूं राष्ट्रपति के जो है पांच तरह के क्षमादान का वर्णन किया गया है। सबसे पहला क्षमादान जो है आपका यहाँ पे शो हो रहा है। सबसे पहला क्षमादान आप यहाँ पे देख सकते हैं। पहला जो है क्षमा, इंग्लिश में जिसको पार्डन कहा जाता है, जिसमें राष्ट्रपति जो है किसी भी व्यक्ति का कोई सज़ा जो है इसमें वर्तमान में चल रहा है उसे जो है पूर्ण तरीके से पूर्ण तरीके से जो उसे उस छद उस मतलब उस कानून से जो उसे मुक्ति कर दे सकता है, ठीक है। उसे जो है पूरी तरीके से जो है उस, उसकी क्षमा को जो है क्षमा कर सकता है, ठीक है। आइए दूसरा देखते हैं। दूसरा का रहा लघुकरण, कम्यूटेशन। इसमें जो है आपका अगर किसी भी व्यक्ति का जो है दस साल का किसी व्यक्ति का जो है सज़ा है और जो है दस दस साल कठोर सज़ा है तो उसे जो है दस साल साधारण में परिवर्तित करता है, यानी कि जो है टाइम जो है यहाँ पे जो है सेम रहेगा, लेकिन जो है उसका नेचर जो है चेंज कर सकता है, ठीक है। कठोर कठोर से जो है साधारण कर देता है, ठीक है। अब आइए थर्ड देखते हैं। थर्ड में जो है परिहार। परिहार में जो है इंग्लिश में इसको रिमिशन कहा जाता है। इसमें जो है इसका उल्टा होता है। इसमें जो है टाइमिंग को जो है चेंज कर सकता है, यानी कि जो है किसी व्यक्ति को दस साल कठोर सजा है तो उसे जो है पाँच पाँच ईयर कठोर सजा है, यानी कि जो है नेचर जो है सेम है और टाइमिंग को जो है यहाँ पे सेम कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये जो है परिहार परिहार कहलाता है, रिमिशन कहलाता है। आइए फोर्थ देखते हैं। फोर्थ में क्या रहा है विराम, विराम रेस्पाइट। इसमें जो है अगर किसी व्यक्ति का जो है जेल में रहते हुए जो उसका तबीयत जो है ख़राब होता है तो उसकी जो है सज़ा को जो है उतने देर के लिए जो है स्थगित कर दिया जाता है, रोक दिया जाता है। उसे जो है हॉस्पिटल में जो उसी तरीके के जेल में जो है जिस तरीके से हॉस्पिटल की व्यवस्था होती है उसी तरह जो वहाँ पे व्यवस्था होती है और उसमें उस व्यक्ति को रखा जाता है। इसे जो है कहा जाता है विराम, रेस्पाइट। पांचवा जो है प्रविलंबन, रिप्रेसिव। रिप्रेसिव यानी कि अस्थायी रोक। अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति को जो है कोई सुप्रीम कोर्ट द्वारा उसे फांसी दिया जाता है तो राष्ट्रपति द्वारा उस व्यक्ति के द्वारा जो है वह राष्ट्रपति के पास अपना जो है लेकर के जाता है क्षमा के लिए। तो वहाँ अगर मान लीजिए राष्ट्रपति जो है विदेश गया हुआ है, कहीं अमेरिका गया हो, तो इस व्यक्ति का जो है वहाँ से जो है ये प्रविलंबन लगा देता है, यानी कि जो है जब तक राष्ट्रपति जो है अपने देश में जो है नहीं आएगा तब तक जो है उसकी फांसी पे जो है रोक रहेगी। इसको जो है कहा जाता है अस्थायी रोक, प्रविलंबन। तो ये जो ये रहा पांच क्षमा आपको। तो मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को जो है लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।